Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Guys, आशा करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे। गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे HPPSC का पैटर्न AE का, HPPSC AE जिसको कि shimla कंडक्ट करता है। तो गाइस, आप मुझे क्वेश्चन कर रहे थे जो अभी एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था AE Electrical का 24 अगस्त 2021 को, तो उसमें आप पूछ रहे थे कि इसकी आंसर की कहाँ आती है। तो बताना चाहूँगा इसकी आंसर की आती है अंदर, जैसे इसकी रिस्पॉन्स शीट आती है, रिस्पॉन्स शीट डाउनलोड करोगे उसी के अंदर इसकी आंसर की होती है। उन्होंने ग्रीन किए होते, जो राइट आंसर होते हैं वो ग्रीन किए होते हैं, वो इसकी आंसर की होती है। जैसे HPSSC Hamirpur जो आंसर की देता है सेपरेटली आंसर की देता है, वो लोग ऐसे सेपरेटली आंसर की नहीं देते गाइस। तो यही आपका सबसे बड़ा डाउट था जिसके बारे में आप पूछ रहे थे गाइस। और गाइस आपने मुझे बोला था कि AE का जो पैटर्न है उसको डिस्कस कीजिए, तो आज मैं AE के पैटर्न को डिस्कस कर, कर रहा हूँ गाइस। तो सबसे पहले डिस्कस कर, कर लेते हैं इसकी एलिजिबिलिटी। एलिजिबिलिटी क्या रहती है, इसमें कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं गाइस। तो इसमें जो अप्लाई करते हैं बीटेक होल्डर इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ये कंडक्ट किया जाता है civil, mechanical और Electrical के लिए गाइस। गाइस तो बात कर लेते हैं इसका पैटर्न क्या रहता है। तो गाइस इसका पैटर्न रहता है, फर्स्ट इसमें जो टेस्ट कंडक्ट होता है स्क्रीनिंग टेस्ट कंडक्ट होता है 100 मार्क्स का, जिसमें कि 80 मार्क्स जो रहते हैं आपके, आपके टेक्निकल सब्जेक्ट से रहते हैं। जैसे आप civil से बिलोंग करते हो civil के रहेंगे, अगर mechanical से बिलोंग करते हो तो mechanical से, Electrical से रहते हो तो Electrical से गाइस, इस हिसाब से रहते हैं। और जो इसमें 20 मार्क्स और रहते हैं उस पर 10 मार्क्स का हिमाचल जीके पूछा जाता है, जो जिसका मैं सिलेबस अभी आपको बता देता हूँ कहाँ कहाँ से पूछा जाता है। तो इसमें जो पहले जो 10 मार्क्स के लिए पूछा जाता है history, geography of Himachal Pradesh, art and culture of Himachal Pradesh, economy, environment and ecology of HP, polity of Himachal Pradesh, river and their tributaries, national parks and wildlife sanctuaries इसमें पूछे जाते हैं गाइस। और जो एच पी जी के रहता है 10 मार्क्स का रहता है, और जो नेशनल प्लस इंटरनेशनल अफेयर्स रहते हैं वो भी 10 मार्क्स के रहते हैं गाइस। और बताना चाहूँगा जैसे ये स्क्रीनिंग टेस्ट है, ये पूरा इस बेस पे कंडक्ट होता है। इसमें जो नेगेटिव मार्किंग रहती है, जो नेगेटिव मार्किंग रहती है इसकी पर क्वेश्चन 0.25 मार्क्स रहते हैं गाइस, मतलब 1/4 एक क्वेश्चन के इस हिसाब से गाइस। और बताना चाहूँगा इसके बाद इसका जो सेकंड टेस्ट कंडक्ट होता है वो होता है पर्सनैलिटी टेस्ट, जो 100 मार्क्स का होता है। उसके लिए कोई भी HPPSC ने जो कोई भी पैटर्न है उनकी साइट पे नहीं दिया है, ना ही उनका कोई वेल डिफाइंड पैटर्न है इसके लिए। तो इसके लिए वो अपने हिसाब से ही इसको कंडक्ट कराते हैं गाइस। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। बाकी अगर आपको इससे रिलेटेड कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो नीचे कमेंट कीजिएगा। बाकी Electrical का जो टेक्निकल सब्जेक्ट रहते हैं उसकी मैं आपको एक और वीडियो लाऊंगा जिसमें मैं उसका सिलेबस डिस्कस करूंगा गाइस। अगर इसके अलावा भी आपका कोई और डाउट है तो उसको आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो गाइस।